ओहो ओहो ये मैं कहां पर आ गया और यहां की सारी दीवारे कहां गई ओह बले बले यहां से तो क्या मस्त मस्त नचारे दिख रहे हैं ओ तेरी की यहां पर तो आना जितना मुश्किल है बाहर निकलना उससे भी जादा मुश्किल है रह बाबा देखो दोस्तों हमें एक बार फिर से आ गये है ग्रैनी के घर पे और अगर आपने हमारी पहली वीडियोज भी देखी होगी तो आपको बाता ही होगा कि गेम डेफिनेशन चैनल पर ہी आपको मिलती है ग्रैनी के घर की इनौख्य अनौखय ट्रिक्स और अगर आपने नहीं द और लिए पहां गुषे जा रहा है वीडियो चुरू करने से पहले अपनी अटेंडेंस तो दीड़ों अटेंडेंस वो कैसे लाइक वाले बटन को दबाएका उसी की ट्रिक्स बहुत अच्छे से काम करेगी और जो नहीं दबाएका उनकी ट्रिक्स में दिक्कत आएगी तो च ग्रैनी के इस जादूई गर में कहीं भी कुछ भी हो सकता है तो चलो हम ग्रैनी को यहीं चोड़ते हैं और जल्दी से चलते हैं अपनी पहली ट्रिक्स की तरफ जो की होने वाली है बिल्कुल मस्त जपर दस्त बोले तो धमा के दार तो दीखो दोस्तों सबसे पहले हम भी नहीं बाका कर सकती बाल चा मैं तुझे भी बाका कर दूँगी रुक गेम डेफिनेशन ओहो यह बचा कहा है मैं इसको कैसे तकड़ू आज़ा है या बाहर है हा और ग्रैनी अब तुम मुझे को ड्यूड़ी नहीं सकती क्योंकि मैंने अपनी ट्रिक को एक्टिवेट कर पाहर निकल जाती है यह देखो दोस्तों हमने तो ग्रैनी को चकमा दे दिया हम तो यहां पिआ गए लेकिन ग्रैनी अभी तक बाहर Хी नहीं आई ओए चाचुन्दा तू महा का पहुचा ग्रैनी इट्स मैजिक इट्स मैजिक रोका अभी तुझे दंदे का मैजिक दिखाती हूँ चलो दोस्तों जल्दी से यहां से भागो और मैं आपको ले चलता हूँ अगले ट्रिक दिखाने के लिए और गॉइस जो ट्रिक मैं आपको अब दिखाने माला हूँ यह होने वाली है बिल्कुल ही दमदार क्योंकि इस ट्रिक को देखने के बाद आप भी बिल्कुल खुश हो जाओगी लेकिन गॉइस पिछली ट्रिक में तो ग्रैनी ने हमारी बैड की पावर को खतम करवाती है कोई बात नहीं हम जल्दी से अपनी पावर को दुबारा एक्टिवेट करने के लिए इन दो बटनों को एक साथ दपाती है लोग हमारी पावर तो हो गई स्क्राट लेकिन दोस्तो इस ट्रिक के लिए अभी आपको थोड़ी और मेहनत भी करनी होकी तो जल्दी से इन वाली सीडियों के पास आजाओ और यहां से सरक सरक के अंदर चले जाओ क्योंकि दोस्तो हम गेम के लिए तो खड़े है ना इसलिए हम यहां पर डाइरेक्ट नहीं घुश सकते तो चलो जल्दी से नीचे कूद जाते हैं वी मा देखो दोस्तो और इसी के साथ अब हम लोग अपनी ट्रिक को करने के लिए बिलकुल रेडी है तो चलो जल्दी से चलती है हमारी ट्रिक वाली जगा पर लेकिन दोस्तो इस ट्रिक के लिए तो हमको चाहिए प्लैंक तो क्या सोचना जल्दी से प्लैंक को तोड़ो तोड़ो लोग गाईस हमें प्लैंक तो मिल गया आप जल्दी से इस प्लैंक को लगाती है यहाँ पर लेकिन दोस्तों आप जरा इस जगह को ध्यान से देख लो क्योंकि ये ट्रिक यहीं पर ही होती है तो हमने लगा दिया हमारा प्लैंक और अब ऐसा कुरता हूँ जल्दी से गन को भी उठा लेता हूँ क्योंकि ग्रैनी के इस जादूई घर में कभी भी कहीं भी कुछ भी हो सकता है और लोग दोस्तों इसी के साथ हम लोग आ गई है प्लैंक के उपार और गॉइस देखो ये जगह है कितनी अनोकी पिल्कुल मज़ेदार और ऐसा नजारा तो आपने पहले कभी भी भी नहीं देखा होगा क्योंकि ये है ट्रिक का जदू ग्रैनी तो हमारे पीछा ही आ गई चलो ग्रैनी से जान बचाने के लिए नीचे कूद जाते हैं ये मैं कहां आ गया गॉइस ये जगा तो कुछ जानी पहचानी ही लग रही है चलो अंदर जाकर देखते हैं रे बाबा अरे वाउ गॉइस हम इस इतनी अनोखी जगा पर बहुत ही आसानी से आ गई यहाँ पर आने के लिए तो हमें बहुत पापड बेल ले पड़ते थे लेकिन ट्रिक की वज़ा से तो हम एक चुटकी में ही अंदर आ गए और देखो गाइस अब हम कितनी आसानी से यहाँ का कोई भी समान ले सकते हैं और आप देखी सकते हो डॉर पे तो अभी भी लोक लगा हुआ है और बिना डॉर का लोक खोले अंदर आना तो बिलकुल इंपोसिबल है लेकिन गेम डेफिनेशन के लिए कुछ में इंपोसिबल ही नहीं ये कैसी आवाज आ रही है जरा चैप करता हूँ अरे कौन है यहाँ पर कौन है ढपा यहाँ तो मैं हूँ क्यों हिला डाला ना बेटे हर बात ट्रिक की मदद से मुझे बंद करता है आज खुद ही फस गया अरे गाइस आज तो मैं सच्ची में अपने ही जाल में फस गया तो यहाँ से बाहर निकलने के लिए ऐसा करता हूँ जल्दी से ग्रैनी को मखल लगा लेता हूँ अरे ग्रैनी, मेरी प्यारी ग्रैनी जल्दी से गेट को खोलो और मुझे को बाहर निकालो ना बाबा ना, आज मैं तेरे कोई बात नहीं सुनोंगे अज तो मैं यही पर Camper करूंगी और तेरे बहर आने का इंतजार करूंगी अरे Granny जब तो गेट नहीं खोलोगी तो मैं बाहर कैसे आऊँ का इसलिए अच्छे बच्चों जयासी चल दी से गेट को खोलो मिले को नहीं खोलोगी और जब तू बहर आएगा तो इसी देंडे से तेरा पक्सी हेडशोट करूँगी ओह ग्रैनी मुझे चैलेंज करती हो देखो मेरे हाथ में क्या है बंदूग और इसी से खोलूँगा तुम्हारी खोपड़ी का संदूग ओई मा मैं मर गई हाँ हाँ ग्रैनी देखा मुझे पंगा लेने का नतीजा ओ शिट गाइस ये मैंने क्या किया ग्रैनी ने तो बिल्कुल सही कहा मुझे को लगता है कि मैं यहाँ पर फस गया हूँ क्योंकि मैंने अपनी बंदूग की गोली को ग्रैनी पर वेस्ट कर दिया और अब मेरे पास यहाँ से बाहर निकलने के लिए बोले तो इस दरवाजे का लोग खोलने के लिए कोई भी गोली ही नहीं बची अब मैं क्या करू क्या करू क्या करू अब मैं यहाँ से बाहर कैसे निकलूंगा हाँ यहाद आया दोस्तो मुझको यहाँ से बाहर सिरफ एक ही ताकत निकाल सकती है और वो ताकत है आपके अंगूठे में तो ऐसा करो जल्दी से अपने अंगूठे की मदद से लाइक वाले बटन पर तिलक लगा दो जिसे मैं यहाँ से बाहर निकल पाऊंगा और उसके बाद हम ग्रैनी की पंगी भी तो बच जाएंगे और जब अप लाइक वाले बटन को दबाने जा ही रहे हो तो उसी के साथ वाले सब्सक्राइब के बटन को दबाकर बैल वाले आइकन को भी प्रेस कर दो क्योंकि गाइस हमने चल्दी जल्दी से 3 मिलियन पर भी तो जाना है आखिर कब तक हम यही पर भटकते रहेंगे तो गाइस आप लोगों ने इतनी महनत कर गए मुझे वहाँ से बाहर निकाल ही लिया उसके लिए आपका थैंक यू और इसी बात पर मैं अब आपको दिखाऊंगा ग्रैनी के घर की एक बोनस ट्रिक जिसको देखने के बाद आपका मूँ पूरा खुले का खुला ही रह जा तो कोई बात नहीं क्योंकि अभी मैं आपको दिखाऊंगा यहाँ पर बहुत सारे रास्ते तो ये तो है बिल्कुल सिंपल सी ट्रिक इसके लिए आपको इस बॉक्स के पास आना है और इन दो बटनों को एक साथ दबाना है लो गाइस हमारी ट्रिक तो हो गई शुरू बस आप यहाँ से नीचे कूद जाओ और गाइस इसी के साथ हमको मिल गई है अद्बूत अविश्वसनिय बोले तो दिवैत रिष्टी जिसकी मदद से हम कही पर भी किसी को भी देख सकती है तो चलो मैं जल्दी से उपर जाकर आपको चेक भी करवा दीता हूँ ये देखो गा जब आप इस ट्रिक को अपने दोस्तों को दिखाओगे तो वो भी बिल्कुल हक के भक के भोचक के रहे जाएंगे और आपके पूरे फ्रेंड ग्रूप में आपका भोकाल हो जाएगा लेकिन ये होगा कैसे उसके लिए तो आपको इस वीडियो को सभी दोस्तों के साथ शे को